हरियाणा के डिप्टी स्पीकर रणबीर गंगवा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। किसान जो है अब दो हिस्सों के अंदर बढ़ चुका है, एक वो जो दिल्ली के बॉर्डर्स पर बैठा है वो, और एक वो व्हाइट कॉलर किसान जो अभी कुछ ही दिन पहले एसवाईएल के मुद्दे पर पानी मांग रहा था। आप कौन से किसान के समर्थन में हैं? किसानों का कहना यह है कि हमें जो चीज़ चाहिए ही नहीं वो धक्के से दिया जा रहा है और धक्के से समझाने की कोशिश भी की जा रही है। माफ़ कीजिएगा, बीच में आपको रोक रही हूँ। आप बोल रहे हैं कि बदलाव हर चीज़ के लिए ज़रूरी है, तो बदलाव एम एस स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करके क्यों नहीं लाया गया? हालांकि प्रधानमंत्री साहब ने आ, आ, कहा भी था इसको लागू करने के लिए। आप पर भी जो है आर्यनगर के अंदर हमला हुआ और कल मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की भी एक रैली थी जिसे रद्द करवा दिया गया। सांसद साहब या फिर यूं कहिए कि जो भाजपाई विधायक थे उन्हें मंदिर में बैठ करके अपनी जान बचानी पड़ी है। तो जिस तरीके से माहौल उग्र होता जा रहा है, क्या लगता है क्या इसे शांत कर पा, करवा पाएंगे जल्दी? जोगीराम सिहाग जी, हालांकि उन्होंने ये बयान दिया है कि किसान नेता अगर चाहेंगे तो वो अपनी विधायक सीट से इस्तीफा दे देंगे। क्या उनके इस ऐलान से, क्योंकि आप भी पास में ही रहते हैं, तो क्या आप पर कोई सामाजिक दबाव जो है इस बात से, इस ऐलान से बढ़ा है? नमस्कार, मैं हूं अंकिता सिंह और आपका स्वागत करती हूं हमारे चैनल City Big News पर। फिलहाल हरियाणा के डिप्टी स्पीकर रणबीर गंगवा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर।
जी नमस्कार।
जी सर, जिस तरीके से पूरे प्रदेश के अंदर या यूं कहिए अब देश के अंदर तो आंदोलन की एक चिंगारी सी फैल गई है। किसान जो है अब दो हिस्सों के अंदर बढ़ चुका है, एक वो जो दिल्ली के बॉर्डर्स पर बैठा है वो, और एक वो व्हाइट कॉलर किसान जो अभी कुछ ही दिन पहले एसवाईएल के मुद्दे पर पानी मांग रहा था। आप कौन से किसान के समर्थन में हैं?
किसान तो किसान है और मैं एक किसान होने के नाते न केवल समर्थन में बल्कि मैं किसान का हिस्सा भी हूँ।
जी। जी।
और जहाँ तक बात मुझसे किसान के समर्थन की या उसकी है, मैम तो हम हर जायज़ चीज़ का जो है समर्थन करते हैं, किसी का भी कोई विरोध नहीं है, लेकिन चीज़ों को समझने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म।
किसी भी बात पे मैं तमाम किसान भाइयों से भी इस बात का निवेदन करूंगा कि कोई भी चीज़ें हैं उसको समझने का काम करें, कोई भी राजनीतिक भेंट ना चढ़े, किसी के बहकावे के अंदर ना आए।
हम्म।
और जो भी चीज़ें हैं, जो चाहे सरकार अब जो लेकर के आई है, उसमें भी जब वो हर बिंदु पे हर उसके ऊपर चर्चा करने के लिए तैयार है, डिबेट करने के लिए तैयार है, कहीं कोई अगर उसके में लगता है कि ये गलत है तो उस पर संशोधन के लिए तैयार है, तो उसके बाद मुझे लगता नहीं कि कोई किसी तरह की दिक्कत होनी चाहिए।
जी सर, किसान बहुत, किसानों का कहना यह है कि हमें जो चीज़ चाहिए ही नहीं वो धक्के से दिया जा रहा है और धक्के से समझाने की कोशिश भी की जा रही है। आप लोग कह रहे हैं कि आप जो है बात सही कह रहे हैं, आपका पक्ष सही है, तो फिर जनता जो है मानने को तैयार क्यों नहीं है? ऐसी कौन सी जो दबाव है जनता को, आपको क्या लगता है कि जनता किसके बहकावे में आ चुकी है?
क्या आज किसान जो जो सिस्टम चल रहा है उसे पूर्ण रूप से संपन्न है? क्या उसमें कोई बदलाव की ज़रूरत नहीं है? क्या ये किसान मानता है कि इसमें बदलाव की ज़रूरत नहीं है? अगर बदलाव की ज़रूरत नहीं है तो फिर आज किसान कर्ज के नीचे क्यों है? हम बार बार कहते हैं कि मैं मैं एक किसान हूँ, मुझे इस बात का पता है कि आज खेती के अंदर कुछ नहीं बच पा रहा है।
जी।
तो किसी भी चीज़ के लिए उसके लिए बदलाव तो करना पड़ेगा।
जी।
कहीं कोई बदलाव जब करते हैं तो कई बार आदमी के दिमाग में ये आता है भी कहीं न कहीं इस चीज़ का कोई नुकसान तो ना हो जाए, अंदेशा होता है।
जी।
लेकिन हिंदुस्तान के अंदर डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी के अंदर कोई भी चेंज किया जाता है, अगर अगर उसको चेंज ठीक ना लगे तो उसमें अमेंडमेंट किया जाता है।
जी। जी, माफ़ कीजिएगा बीच में, माफ़ कीजिएगा बीच में आपको रोक रही हूँ।
हमारा संविधान हम
आप बोल रहे हैं कि बदलाव हर चीज़ के लिए ज़रूरी है, तो बदलाव एम एस स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करके क्यों नहीं लाया गया? हालांकि प्रधानमंत्री साहब ने आ, आ, कहा भी था इसको लागू करने के लिए।
देखिए, स्वामीनाथन आयोग की जो बातें हैं वो लागू करने के लिए कहा भी था, काफ़ी सारी चीज़ उसमें लागू की भी गई है।
जी।
आप ये नहीं कह सकते कि नहीं की गई।
हम्म
आज एमएसपी पे खरीद हो रही है।
हम्म
हरियाणा और पंजाब की बात करूं तो एक एक दाना उसका खरीद हो रहा है, यूँ नहीं हो रहा कि कोई नहीं हो रहा।
हम्म
और हरियाणा तो आ, हमारे जो पड़ोस के अंदर स्टेट है, चाहे वो राजस्थान है और चाहे पंजाब है, वहाँ कांग्रेस की सरकारें हैं।
जी। जी।
लेकिन हम यहाँ पे जहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से गेहूं और धान खरीदा जा रहा है, वहीं जो बाजरा है, मूंगफली है, सूरजमुखी है, चना है, वो भी हम एमएसपी पे खरीदने का काम कर रहे हैं ताकि किसानों को उस चीज़ का लाभ दिया जा सके।
जी।
और हरियाणा गवर्नमेंट ने इससे भी आगे बढ़ करके भावांतर भरपाई योजना भी लागू की है, जिसके अंदर अगर कोई भी उसमें कई तरह की सब्जियां भी उसमें शामिल है और उनका मिनिमम सपोर्ट्स प्राइस रखा गया है, उससे भी अगर डाउन अगर मंडी में बिकती है तो किसान की भरपाई के लिए वो पैसा दिया जाता है। इस तरीके की योजनाएं लाने का काम सरकार जो है वो कर रही है।
जी।
लेकिन अब क्योंकि एक तरीके से ये दिमाग में बना दिया गया कि नहीं ये ये तो केवल और केवल जो है ना इसको तो रद्द किया जाए या उसके अंदर कोई बदलाव ना किया जाए।
हम्म हम्म
कोई भी आज उन्नीस छब्बीस नवंबर छब्बीस जनवरी 1950 को हमारा जो संविधान लागू हुआ था और उसके बाद में लगातार अब तक अब सौ से ऊपर उसके अंदर जो है वो संशोधन हो गए।
हम्म। हम्म
कहीं भी किसी भी कानून के अंदर अगर कहीं कोई दिक्कत और परेशानी है तो उसमें अमेंडमेंट किए जाते हैं, संशोधन किए जाते हैं। कहीं भी कोई सहमति नहीं बनती है तो उसमें दिक्कत और परेशानी कहाँ है।
जी।
लेकिन केवल और केवल जो कुछ लोग हैं जो केवल भ्रमित करने का काम करते हैं और उस भ्रम के अंदर अगर कहीं हम आ जाते हैं तो हमारे दिमाग के अंदर एक चीज़ आ जाती है, भाई ये तो केवल और केवल ये गलत है या केवल हमें ये गलत है।
जी।
जिद छोड़ करके उस पर चर्चा करें। सरकार भी, सरकार ने भी इस बात को मान लिया खुले मन से कि ठीक है, हम जिद छोड़ करके हम ये नहीं कहते कि हम ये चीज़ रखेंगे, अगर कहीं कोई गलत है डिबेट करेंगे बैठ करके, और उसमें कोई गलत है तो उसको दूर करने का काम करेंगे, तो उसमें तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए किसी तरह की।
बिल्कुल। जी सर, आप लोग अमेंडमेंट की बात कर रहे हैं, मगर आ, किसान पक्ष जो है मानने को तैयार नहीं है और नतीजे अब ये निकल करके आ रहे हैं कि लोग उग्र होने लगे हैं। आप पर भी जो है आर्यनगर के अंदर हमला हुआ और कल मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की भी एक रैली थी जिसे रद्द करवा दिया गया।
सांसद साहब या फिर यूं कहिए कि जो भाजपाई विधायक थे उन्हें मंदिर में बैठ करके अपनी जान बचानी पड़ी है। तो जिस तरीके से ये माहौल उग्र होता जा रहा है, क्या लगता है क्या इसे शांत कर पा, करवा पाएंगे जल्द ही?
ना ही तो हमारा जो है संविधान और ना ही हमारे संस्कार इस इस बात की जो इजाज़त देते, ना इस टाइप के हैं और ना ही कहीं डेमोक्रेसी में हिंसा की कोई जगह होती।
जी।
तो इसमें और ना ही उससे कोई कोई हल होता।
जी।
हल जो है वो बैठ करके कोई बातचीत से उससे होता है, उसके लिए सरकार तैयार भी है।
जी।
और इस बात को कुछ एक जो इस टाइप की जब आंदोलन होते हैं उसके अंदर कोई शरारती लोग भी आ जाते हैं और वो शरारती लोग इस टाइप का करने का काम करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और इस बात का दुख तो जो है वो सभी को होता है, चाहे वो जो जिम्मेवार लोग होते हैं उनको सबको जो इस बात की तकलीफ भी होती है अगर कोई इस टाइप की गलत बात होती है तो।
हम्म
अब जहाँ तक आपने कहा, अब चलो आपने मेरी बात लीजिए, मेरी बात आपने कहा कि आपके साथ कहा कोई किसी जो कुछ जो बच्चों ने इस टाइप की हरकत की तो उनको तकलीफ भी हुई।
हम्म।
जो जो सीनियर लोग हैं, जो जो आंदोलन से जुड़े हुए हैं, वो भी मेरे पास आए, उन्होंने भी कहा कि ये गलत हुआ है और हम इस बात के लिए खेद प्रकट भी करते हैं।
हम्म।
तो इस ये इन चीज़ों का आ, कोई भी इस टाइप से हल नहीं होता और ना ही किसी को इस टाइप की कोई भी बात करनी चाहिए। प्रजातंत्र के अंदर हर आदमी को अपनी बात रखने का अधिकार है, चाहे चाहे कोई आंदोलन करके, धरना करके वो करे, उसका जो है हमारा जो संविधान है उसकी इजाज़त देता है, फंडामेंटल राइट है, लेकिन उसके साथ साथ हमारी ड्यूटीज़ भी हैं कि जो चीज़ हम कर रहे हैं उसके ऊपर हमारा कंट्रोल जो है वो रहना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और इस बात का प्रयास भी कर रहे हैं और उम्मीद भी करूँगा कि जो जो तमाम चीज़ें हैं वो शांतिपूर्वक तरीके से होनी चाहिए।
जी, आखिरी सवाल आपसे ये करना चाहूँगी कि आप ही के कुछ दूरी पर रहते हैं जजपा विधायक जोगीराम सिहाग जी। हालांकि उन्होंने ये बयान दिया है कि किसान नेता अगर चाहेंगे तो वो अपनी विधायक सीट से इस्तीफा दे देंगे। क्या उनके इस ऐलान से, क्योंकि आप भी पास में ही रहते हैं, तो क्या आप पर कोई सामाजिक दबाव जो है इस बात से, इस ऐलान से बढ़ा है?
अब वो तो जोगीराम सिहाग जी बता सकते हैं उन्होंने क्या कहा, कैसे कहा है, लेकिन पहली बात तो ये कि ये जो मामला है वो विधानसभा का नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट का है।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात ये, अगर सरकार कहीं कोई जिद पे अड़े तो ये इस टाइप की बातें की जाती है।
हम्म। हम्म।
जब सरकार ये कहती है कि हम बिंदुवार उस पर चर्चा करने के लिए तैयार हैं और सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट पे मंत्री स्तर पे बातचीत भी चल रही है, कोर्ट भी इस चीज़ को रिव्यू कर रहा है, देख रहा है, इस सारे मामले का संज्ञान में है, तो जो भी होगा वो ठीक होगा आने वाले टाइम के अंदर।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस टाइप के दबाव की और की बात नहीं होती, ना ही कोई विधानसभा का मामला है।
हम्म।
और जब सरकार हर चीज़ पे तैयार हो, संशोधन को तैयार हो, तो मुझे लगता नहीं फिर कोई टकराव की या कोई विचारों के भी टकराव की कोई ऐसी बात है, क्योंकि उससे बैठ करके और किसी भी समस्या का समाधान किया जा सकता है।
जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you, धन्यवाद।
जी, तो ये थे हरियाणा के डिप्टी स्पीकर रणवीर सिंह गंगवा जी, जिन्होंने हमारे सीधे सीधे सवालों के सीधे सीधे जवाब भी दिए हैं। आगे ही यूं ही लगातार पेशकश आपके सामने करते रहूंगी। देखने के लिए जुड़े रहिए City Big News के साथ। नमस्कार।